तो welcome to all my dear student, मैं मुकेश सर आप सभी का स्वागत करते हैं स्टूडेंट आज की इस धमाकेदार क्लास में। स्टूडेंट अगर आप सभी भी UP police constable 2024 exam वो भी 18 फरवरी की तैयारी कर रहे हैं तो यकीन मानिए स्टूडेंट आज की ये जो प्रश्न है आप सभी के 100% स्टूडेंट आने की 100% दोस्तों गारंटी है। तो आप सभी से स्टूडेंट एक ही रिक्वेस्ट है कि आप लोग क्लास को एंड तक देखिएगा, क्योंकि बिल्कुल परीक्षा में आने वाले प्रश्नों का ही संग्रह आप सभी की इस क्लास के अंदर लिया गया है, जो कि आप सभी के लिए स्टूडेंट काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो चलो स्टूडेंट आपके टाइम को वेस्ट न करते हुए आज की इस क्लास को स्टार्ट करते हैं। एंड स्टूडेंट उससे पहले आप सभी से एक ही रिक्वेस्ट है कि क्लास को बिना स्किप किए आप लोग लास्ट तक देखिएगा, क्योंकि आने वाले हर एक प्रश्न आप सभी के और ही मजेदार होने वाला है, ठीक है ना। तो पहले क्वेश्चन की ओर बात करते हुए स्टूडेंट आप सभी का पहला प्रश्न क्या पूछा जा रहा है, पहला प्रश्न है आप सभी का। और देखिए आप लोग क्लास के साथ साथ ये आप सभी के टेस्ट क्वेश्चन होने वाला, टेस्ट क्लास होने वाला है, तो क्लास के साथ साथ हर एक प्रश्न का आंसर आप सभी कमेंट बॉक्स में देने का प्रयास कीजिएगा, जो कि आप सभी के लिए काफी इंपॉर्टेंट हो जाएगा। पहला जो प्रश्न है कि बांदीपुर अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है, तो बांदीपुर अभ्यारण्य की बात करते हैं स्टूडेंट की किस राज्य में स्थित हो जाएगा, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का क्वेश्चन नंबर वन का ऑप्शन नंबर बी, यानी कि कर्नाटक में स्थित हो जाएगा। कहां पर स्थित हो जाएगा स्टूडेंट आप सभी का, कर्नाटक में स्थित हो जाता, ठीक है ना। फटाफट आप लोग पांच सेकेंड में आप सभी को समय दिया जाएगा, जिसमें कि आप सभी को स्टूडेंट हर एक क्वेश्चन का जवाब आप सभी को कमेंट बॉक्स में हमारे बताने से पहले आप सभी को भर देना है, ठीक है ना। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं आप सभी का। देखिए तो, आ, दूसरा नंबर प्रश्न क्या पूछा जा रहा है कि जो कि आप सभी के लिए काफी इंपॉर्टेंट है, कह रहा है कि पटना का प्राचीन नाम क्या था। यहां पर स्टूडेंट आप सभी से पूछा जा रहा है कि पटना का प्राचीन नाम क्या था, पाटली, आ, पटना का प्राचीन नाम क्या था, तो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर ए, यानी कि पाटलिपुत्र इसका प्राचीनता नाम हो जाएगा, ठीक है ना। ऑप्शन नंबर ए आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए फटाफट आप लोग कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिए, ठीक है ना। चलिए अगला प्रश्न तीसरा नंबर आप सभी के लिए दिया गया है, देखिएगा ध्यान से कि आप सभी के लिए तीसरा प्रश्न स्टूडेंट क्या पूछा जा रहा है। यह प्रश्न कह रहा है कि भारतीय संविधान में पहला संशोधन कब किया गया था। तो भारतीय संशोधन की बात करते हैं स्टूडेंट कि आपसे कि भारतीय संविधान में पहला संशोधन कब किया गया था, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर बी, यानी कि उन्नीस सौ इक्यावन में पहली बार संविधान सभा में संशोधन किया गया था।
चलिए अगले प्रश्न को और बात कर लेते हैं स्टूडेंट आप सभी का। अगला प्रश्न क्या है, three number, sorry four number. And student यहाँ पर देखिए फोर नंबर प्रश्न है। फोर नंबर प्रश्न आप सभी से पूछा जा रहा है कि सन 1907 में शुरू किया गया साहित्य का प्रथम नोबेल पुरस्कार किसे दिया गया था? सन 1907 में शुरू किया गया साहित्य का प्रथम नोबेल पुरस्कार किसे दिया गया था? तो फोर का राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर डी, यानी कि रू, रुडोल्फ, रुडोल्फ क्रिस्टोफ को दिया गया था। तो ऑप्शन नंबर डी स्टूडेंट आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को और बात कर लेते हैं स्टूडेंट आप सभी का। देखिए फाइव नंबर प्रश्न क्या पूछा जा रहा है, फटाफट आप लोग कमेंट बॉक्स में आंसर से कमेंट बॉक्स में भर जाना चाहिए आप सभी के, ठीक है ना, क्योंकि मैं ये देखना चाहता हूं कि आप सभी कितना प्रिपरेशन कर रखे अपने वर्दी को सपने को साकार करने के लिए। फाइव नंबर प्रश्न है कि कौन भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष थे? कौन भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष थे? तो फाइव का हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर ए, यानी कि बदरुद्दीन बद बदरुद्दीन तैयब हो जाएंगे। ऑप्शन नंबर ए स्टूडेंट आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर फाइव का। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट आप सभी का। सिक्स नंबर प्रश्न क्या पूछा जा रहा है, ध्यान दीजिएगा। कह रहा कि किस मुगल शासक ने, किस मुगल शासक ने दीन ए इलाही धर्म चलाया था? किस मुगल शासक ने दीन ए इलाही धर्म चलाया था? तो सिक्स का हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर सी, यानी कि ये धर्म जो था वो आपके अकबर के द्वारा चलाया गया था। ऑप्शन नंबर सी स्टूडेंट आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट आप सभी का सेवन नंबर प्रश्न क्या पूछा जा रहा है। सेवन नंबर प्रश्न स्टूडेंट आप सभी से पूछा जा रहा है कि राष्ट्रीय मतदाता दिवस, राष्ट्रीय मतदाता दिवस प्रत्येक वर्ष किस दिन को मनाया जाता है? तो राष्ट्रीय मतदाता दिवस के बात करते स्टूडेंट कि आप सभी के प्रति वर्ष किस दिन को मनाया जाता है, तो सेवन का राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर बी, यानी कि 25 जनवरी को मनाया जाता है। तो option number B, sorry option number B student आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को और बात कर लेते हैं स्टूडेंट आप सभी का एट नंबर प्रश्न क्या है, तो फटाफट आप लोग कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिएगा कि आप सभी का इस क्वेश्चन का राइट आंसर स्टूडेंट क्या हो जाएगा। फटाफट कमेंट बॉक्स में आप सभी का आंसर भर जाना चाहिए, ठीक है ना। यहां पर दोस्तों बात कर लेते हैं कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर आप सभी का क्या होना चाहिए, ठीक है ना।
चलिए करें कि अंग्रेजों ने कानून, नमक कानून के विरुद्ध महात्मा गांधी ने कौन सा आंदोलन शुरू किया था? करें कि अंग्रेजों के नमक कानून के विरुद्ध महात्मा गांधी ने कौन सा आंदोलन शुरू किया था? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा स्टूडेंट? देखिए फटाफट आप लोग कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिए। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर हो जाएगा ए, यानी कि सभी ने उग्र आंदोलन किया था, ठीक है ना। तो ऑप्शन नंबर आप सभी का ऑप्शन नंबर ए आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न आप सभी का नाइन नंबर प्रश्न यहाँ पर देखिएगा ध्यान से क्या पूछा जा रहा है। तो नाइन नंबर प्रश्न यहाँ पर स्टूडेंट आप सभी से ये पूछा जा रहा है कि कह रहा है कि आर्य समाज की स्थापना कब की गई थी? आर्य समाज की स्थापना के बात करते हुए स्टूडेंट की कब किया गया था? तो आप सभी का इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा स्टूडेंट आप सभी का क्वेश्चन नंबर नाइन का ऑप्शन नंबर ए, यानी कि सन 1875 में किया गया था। कितना में किया गया था स्टूडेंट आप सभी का? तो सन 1875 में किया गया था। ऑप्शन नंबर ए आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को और बात कर लेते हैं आप सभी का। यहाँ पर देखिए दस नंबर प्रश्न स्टूडेंट क्या पूछा जा रहा है। तो दस नंबर प्रश्न यहाँ पर आप सभी से ये पूछा जा रहा है कि चाइना मैन शब्द का प्रयोग किस खेल में होता है? चाइना मैन खेल शब्द खेल शब्द का प्रयोग, सॉरी अप्रयोग करें कि चाइना मैन शब्द का प्रयोग किस खेल में होता है। देखिए आप लोग के इस टाइप के भी प्रश्न स्टूडेंट आपसे के एग्जाम में पूछे जाते हैं कि कौन से खेल के शब्द आपसे के किस में पूछा जाता है, ठीक है ना। तो ये भी क्वेश्चन देखा जाए तो हालांकि आप सभी के लिए काफी इंपॉर्टेंट हो जाएगा अगर आपसे के एग्जाम ओरिएंटेड दोस्तों बात किया जाए तो, ठीक है ना। देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का दस का ऑप्शन नंबर ए, यानी कि ये शब्द जो है आप सभी के क्रिकेट में बोला जाता है। किसमें बोला जाता है दोस्तों? तो ये बोला जाता है आप सभी के क्रिकेट में। चलिए अगले प्रश्न को और बात कर लेते हैं आप सभी का अगला प्रश्न क्या पूछा जा रहा है आप सभी का। देखिए ग्यारह नंबर प्रश्न यहाँ पर पूछा जा रहा है कि अकबर का प्रसिद्ध मकबरा सिकंदरा में यह स्थल स्थान उत्तर प्रदेश के किस जिले में स्थित है? ये भी क्वेश्चन आप सभी के लिए काफी इंपोर्टेंट होने वाला है। मैं बार बार बोला हूं कि ये क्वेश्चन आप सभी के लिए काफी इंपोर्टेंट होने वाला है। तो ग्यारह का जगह ऑप्शन नंबर बी यानी कि आगरा में स्थित हो जाएगा। आप सभी का option number B is right answer हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को और बात कर लेते हैं स्टूडेंट आप सभी का। देखिएगा बारह नंबर प्रश्न क्या है, कह रहे कि उत्तर प्रदेश के किस जिले में न्यूनतम अनुसूचित जनजाति है? कौन सा ऐसा दोस्तों आप सभी के जिला उत्तर प्रदेश में जहां पर कि न्यूनतम जनजाति है? तो बारह का जगह आप सभी का डी यानी कि Chitrakoot, option number D student आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा।
चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं कि उत्तर प्रदेश में भोटिया जनजाति किन क्षेत्रों में निवास करती है। उत्तर प्रदेश में भोटिया जनजाति किन क्षेत्रों में निवास करती है? तो तेरह का हो जाएगा स्टूडेंट आप सभी का ऑप्शन नंबर आप सभी का भी यानी कि पर्वतीय क्षेत्रों में निवास करती है। ऑप्शन नंबर बी स्टूडेंट आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं आप सभी का चौदह नंबर प्रश्न है कि उत्तर प्रदेश में भगवान श्री राम की जन्मभूमि अयोध्या किस नदी के किनारे पर बसा हुआ है? उत्तर प्रदेश में भगवान श्री राम की जन्मभूमि अयोध्या किस नदी के किनारे बसा हुआ है? ये क्वेश्चन आप सभी के काफी इंपोर्टेंट होगा और ये इसलिए इंपोर्टेंट होने वाला है क्योंकि आप सभी के राम मंदिर से आप सभी के संबंधित प्रश्न है और फिलहाल में उत्तर प्रदेश में राम मंदिर का निर्माण किया गया तो आप सभी के लिए काफी इंपोर्टेंट है। राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर सी यानी कि सरयू नदी के किनारे स्थित हो जाता है। चलिए अगला प्रश्न आपसी का पंद्रह नंबर की भूया भूया व बुनिया नामक जनजाति राज्य के किस जिले में निवास करती है? उत्तर प्रदेश के पूछा जा रहा है कि किस जिले में निवास करती है, तो पंद्रह का हो जाएगा आप सभी का बी यानी कि सोनभद्र जिले हो जाएगा जिला। ऑप्शन नंबर बी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न की ओर बात करते हैं आप सभी का। देखिए सोलह नंबर प्रश्न क्या करे कि राज्य में कर्मा नृत्य किस जनजाति द्वारा किया जाता है? राज्य में कर्मा नृत्य किस जनजाति द्वारा किया जाता है? तो सोलह का हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर डी यानी कि खरवार जाति के द्वारा किया जाता है। किसको द्वारा किया जाता है दोस्तों? तो आप सभी के खरवार जाति के द्वारा किया जाता है। ऑप्शन नंबर डी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न सत्रह नंबर, निम्नलिखित में से कौन सा ग्रह सबसे कम संख्या समय में सूर्य का चक्कर लगाता है? यानी कि इनमें से ऐसा कौन सा ग्रह है जो सूर्य का सबसे कम समय में चक्कर लगाता है? तो सत्रह का हो जाएगा स्टूडेंट आप सभी का ऑप्शन नंबर सी यानी कि बुध हो जाएगा। ठीक है ना, कौन सा हो जाएगा? बुध हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं आपसी का अठारह नंबर है कि विश्व के दो सबसे छोटे महाद्वीप कौन है? विश्व के सबसे छोटे दो महाद्वीपों की बात किया जाए तो अठारह का हो जाएगा आप सभी का ए यानी कि ऑस्ट्रेलिया एवं यूरोप हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए स्टूडेंट आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न आपसे का उन्नीस नंबर की प्रायद्वीपीय भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो प्रायद्वीपीय भारत की सबसे ऊंची चोटी की बात करते हैं स्टूडेंट तो उन्नीस का हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर सी यानी कि Anamudi. Anamudi option number C आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न ट्वेंटी नंबर की नीली क्रांति की शुरुआत किस पंचवर्षीय योजना के दौरान की गई थी? तो नीली क्रांति के बात करते हैं स्टूडेंट का आपसे कि नीली क्रांति किस पंचवर्षीय योजना के तहत प्रारंभ की गई थी? तो ट्वेंटी का हो जाएगा आप सभी का right answer option number D यानी कि पांचवी के पांचवी पंचवर्षीय योजना हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा।
चलिए अगला प्रश्न आपसे 21 नंबर के उत्तर प्रदेश को पूर्व में किस नाम से जाना जाता है? तो उत्तर प्रदेश के बात करते हैं स्टूडेंट आप सभी के पूर्व में किसके नाम से जाना जाता है? तो 21 का हो जाएगा ऑप्शन नंबर यानी कि यूनाइटेड प्रो, प्रोविंस के नाम से जाना जाता है। अगला प्रश्न है कि उत्तर प्रदेश पंचायत राज्य संशोधन अधिनियम कब पारित किया गया था? तो उत्तर प्रदेश में पंचायत राज संशोधन की बात करते स्टूडेंट की कब पारित किया गया था? 22 का हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर बी यानी कि उन्नीस सौ चौरानवे में किया गया था। अगला प्रश्न 23 नंबर के निम्नलिखित में से उत्तर प्रदेश में सबसे अल्पसंख्य समय तक कौन मुख्यमंत्री पद पर रहे हैं? तो 23 का हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर सी यानी कि त्रिभुवन नारायण सिंह हो जाएंगे। ऑप्शन नंबर सी स्टूडेंट आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न है कि उत्तर प्रदेश में स्थानीय स्वायत्त शासन का ढांचा किस प्रकार का है? तो 24 का जगह से यानी कि त्रिस्तरीय हो जाएगा। अगला प्रश्न और आज का लास्ट प्रश्न स्टूडेंट आपसे के लास्ट प्रश्न ध्यान दीजिएगा। कह रहा है कि भारत के सर्वोच्च न्यायालय के कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा स्टूडेंट आप सभी को कमेंट बॉक्स में देना है। देखते हैं कितने स्टूडेंट इस क्वेश्चन का राइट आंसर कमेंट बॉक्स में दे पाते। तो आज का क्लास स्टूडेंट आप सभी को कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। अगर आज की क्लास अच्छा लगे तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर साथ साथ बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि ऐसा मोस्ट इंपोर्टेंट क्लास स्टूडेंट आप तक सबसे जल्द पहुंचते रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में student. Thanks for watching my class.